Rupauli चुनाव हारने के बाद अब Bima Bharti क्या करेंगी? पूर्णिया हारी, rupauli हारी, अब क्या होगा? लोकसभा चुनाव भी हार गई और अब विधानसभा का जो उपचुनाव हो रहा था वहां भी बुरी तरीके से हार का सामना करना पड़ा है। जब से वो Tejashwi यादव के साथ आई हैं, उनकी कैरियर में एक तरीके से कहें तो ब्रेक लग गया है। राजनीतिक कैरियर पूरी तरीके से ठप हो गया है। Bima Bharti अब समझ नहीं पा रही कि करना क्या है। जेडीयू छोड़कर राजद में गई ताकि लोकसभा चुनाव लड़ेंगे और पता चला कि नोटा से महज 2000 वोट अधिक आया। और अब जब विधानसभा का उपचुनाव हो रहा था, जिन सीट से उन्होंने इस्तीफा दिया था, जो सीट खाली हुई थी rupauli, वहां पर जब उपचुनाव हुआ तो वहां भी उन्हें हार का सामना करना पड़ा है। तीसरे नंबर पर चली गई हैं, तीस हजार ही वोट आया है और इसको लेकर खूब चर्चा हो रही है। वहीं दूसरी तरफ ShankarSingh की जीत जो है वो आठ हजार वोटों से हुई है। लेकिन बात Bima Bharti की होगी। लोकसभा चुनाव में Tejashwi यादव ने पूरी ताकत झोंक दी, फिर भी सत्ताईस हजार वोट आया। और विधानसभा में Tejashwi यादव के साथ Pappu Yadav ने भी पूरी ताकत झोंक दी, फिर भी तीस हजार वोट आया। यानी Bima Bharti को अब जनता पसंद नहीं करती है। चाहे आप पार्टी का कितना भी बल लगा लीजिए, जीत उसी की होगी जो काम करता है। ShankarSingh की वहां पर जीत हुई है, निर्दलीय उम्मीदवार थे, उनकी जीत हुई है। लेकिन अब सवाल उठने लगा है कि Pappu Yadav ने भी अपना दम दिखाया, तब भी Bima Bharti की जीत तो छोड़ दीजिए, वो दूसरे नंबर पर तक नहीं आई। और लोकसभा से तीन हजार अधिक वोट उन्होंने बटोरा है। लोकसभा में सत्ताईस हजार और विधानसभा में तीस हजार, यानी Bima Bharti की बुरी तरीके से हार हुई और उनके राजनीतिक कैरियर पर ब्रेक लग गया है। अब ये ब्रेक कब तक हटेगा, ये भी एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है कि आने वाले समय में राजद उन्हें टिकट देगा या नहीं देगा, ये बड़ा सवाल है। पांच बार से लगातार विधायक रहने वाली Bima Bharti का हाल अब बहुत ही खराब हो गया है। राजनीतिक कैरियर पूरी तरीके से बर्बाद हो गया। लोकसभा चुनाव हारना चलिए एक बात समझ में आता है, लेकिन फिर भी आप उसी विधानसभा से चुनाव हार गए जिस विधानसभा से आप विधायक थी, आपने इस्तीफा दिया था। साढ़े चार साल वक्त Bima Bharti ने पूर्णिया लोकसभा क्षेत्र के rupauli विधानसभा में बिताया था, लेकिन फिर जनता उन्हें चुन नहीं पाई, जनता ने उन्हें नकार दिया है और जेडीयू के उम्मीदवार कलाधर मंडल को भी नकारा है। और अब वहां पर ShankarSingh नए विधायक के तौर पर चुने गए हैं। अब आगे देखिए क्या होता है, Tejashwi यादव Bima Bharti को किस तरीके से ट्रीट करते हैं या फिर यूं कहें कि Bima Bharti को आने वाले समय में वो टिकट देते हैं कि नहीं देते हैं, ये भी एक बड़ा सवाल है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने हमारे साथ और देखते रहे The India Top.